हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा। Seema's best kitchen में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ chicken 65 recipe. Chicken 65 recipe हर किसी को पसंद है। बहुत ही चटपटी और लाजवाब बनने वाली डिश है, सबको पसंद आने वाली डिश है। तो चलिए चिकन 65 बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ मैंने 250 ग्राम चिकन लिया है, अच्छे से धोकर लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच अदरक लहसुन और हरी मिर्च पेस्ट डालेंगे, एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे, दो या तीन चम्मच दही डालेंगे। सब डालने के बाद एक या दो चम्मच तेल डालेंगे। हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फिर हम दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे, दो चम्मच मैदा डालेंगे। मैदा और कॉर्नफ्लोर डालने से क्रिस्प पना आता है। फिर हम मिक्स करेंगे। थोड़ा सा फ़ूड कलर डालेंगे। कलर डालने से 65 चिकन का कलर बहुत अच्छा दिखता है। फिर हम एक अंडा फोड़कर डालेंगे। अंडा डालने से बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है, इसीलिए अंडा डालते हैं। चिकन को मिक्स करने के बाद 10 या 15 मिनट तक ढक देते हैं। अब हम 65 का सॉस बनाएँगे। यहाँ मैंने दो चम्मच रेड चिली सॉस लिया है, दो चम्मच टोमेटो केचप लिया है, दो चम्मच दही डाला है, दो बूंद रेड फ़ूड कलर डाला है। इसे हम मिक्स करेंगे। सॉस तैयार है, को फ्राई करते हैं। इधर मैंने कढ़ाई रखी है गैस पे, तेल गरम हो चुका है। एक एक करके चिकन पीस को तेल में डालेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। चिकन को हम दो बार तलेंगे। पहले हम थोड़ा सा दो मिनट तक तलेंगे। दो बार तलने से सिक्सटी फाइव क्रिस्पी होते हैं। दो मिनट के बाद हम इसे निकालेंगे। इसी तरह से सब हम चिकन को तल लेंगे।
पहली बार चिकन को तलते हैं तब पूरी तरह से नहीं तलना है। दो मिनट तक इसे फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद अब हम इसे निकाल लेंगे। जब हम पहली बार तेल में डालते हैं चिकन, इसे पूरी तरह से नहीं फ्राई करना है। सब चिकन फ्राई कर चुके हैं। अब हम दूसरी बार चिकन सब डालेंगे। दो मिनट तक इसे फ्राई करेंगे। ऐसे करने से बहुत क्रिस्पी होता है सिक्सटी फाइव। होटल में ऐसे ही बनाते हैं। दो मिनट के बाद फ्राई हो चुके हैं सिक्सटी फाइव चिकन। इसे हम सब निकालते हैं। कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। सॉस को तड़का लगाएँगे। थोड़े से करी पत्ते डालेंगे, थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा सा अदरक, दो चार मिर्च और करी पत्ता डालेंगे। तड़का लगाने के बाद इसे हम दही का बैटर जो बनाया था सॉस का, वो डालेंगे। इसे आधा मिनट तक पकने देते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे। सॉस पकने के बाद जो हमने चिकन फ्राई किए थे वो डालेंगे। इसे हम मिक्स करेंगे। एक मिनट तक इसे मिक्स करना है। फिर हम एक चम्मच कुटी हुई काली मिर्च डालनी है।
काली मिर्च डालने से बहुत ही अच्छा सा स्वाद आता है चिकन सिक्सटी फाइव को। इसे हम मिक्स करेंगे, ऊपर से थोड़ा सा गार्निशिंग करेंगे स्प्रिंग ऑनियन का।
अब हम एक प्लेट में सर्व करेंगे। कितने अच्छे दिख रहे हैं सिक्सटी फाइव चिकन। बहुत ही लाजवाब बन गए हैं। ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन गार्निशिंग करते हैं। थोड़ा सा धनिया का पत्ते। लाजवाब डिश बनी है। बहुत ही टेस्टी चटपटी चिकन सिक्सटी फाइव रेडी है। घर पे बनाइएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कैसी बनी है। मेरी डिश अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगले नए नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।